शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें आप यह तुम का आप यह क्या रहो आप गरबर चलो चुप तु बीच में मत बोलना दूफ यह दिस लॉट राइट भाहिया तुम्ने मेरे जीजी को इसले फासाया ना कि तुम्ने कमीर इंसान चाहिए था यह उनसे ज्यादा मीरू कोई जुबान समझो या ना समझो पाइद साथा सौधा करते घर के दामाद को छोड़ो और घर के बेटे का हाथ थाम लो वो तुम्हें कुछ नहीं दे सकते लेकिन मैं मैं मेरी बहन की खुशी के लिए मेरी बहन का घर बचाने के लिए तुम्हें इतनी दौलत दूंगा ना इतनी दौलत दूंगा कि तुम गिंते ग तक जाओगी, परिशान हो जाओगी, और वैसे भी, तुम्हारी जैसी लड़की तो हिसाब किताब में बहुत तेज होती है न, नहीं, I'm sure, तुम इसका भी हिसाब किताब कर लोगी, कर लिया हिसाब, पूरा हिसाब कर लिया, तराजू के एक पड़ले पे तुम्हारी मदद को रखा और दूसरी पे तुम्हारी सोच को, और तुम्हारी घटिया सोच मदद पे भारी पड़ गई, हम नहीं जानते थे, कि तुम इतने गिरेव इंसान हो, जब तुम्हारी सीने में भी दिल है, लेकिन नहीं, अगर दिल होता न, तो आज ऐसी बात नहीं करते तुम, अब अगर तो पल भी और यहा रुके न, तो हमारा दिमाग भेड जाएगा, कुस्से में तमीज भूल जाएंगे, हम हमारा यहां से जाना ही सही रहेगा, मंद अब से दुलन का जाना अप्शा गुन होता है, पंदे जी, मंत्र बढ़िये आप, आप तो दिमाग खराब हो, क्या क्या बन कीजिए, अब में काना न, चुप रहो, दिमाग भेल के है क्या, मंत्र बढ़िये बंदे जी, क्या बंदे जी, मंत्र बंदे जी, मंत्र बंदे जी, मंत्र बंदे जाना न, चुप रहो, दिमाग खराब हो, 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 दि परे पुरे भूए झाल झाल सिंदूर मर्द के लिए सौधा होता होगा औरत के लिए सौभाग्य होता है जब सौभागन अपनी मांग में सिंदूर भरती है न तो ऐसा लगता है जैसे साक्षात को और ही मैया ने उन्हें हार्शिरवाद दे दिया झाल झाल गाड़ी निकाल दुरूव गाड़ी निकाल याब क्या कर रहे है भाई आप इसे कहा लेकर जा रहे हैं जीजा जी को उनके सच्चे प्यार की इसलियत दिखाने, इस लड़की की आउकाद दिखाने, जिस लड़की पे उन्होंने इतना भरोसा किया, उस लड़की ने उनका भरोसा तोड़ा ही नहीं, सीधे पेच दिया. विद इस नोट राइख! अम अम शेब कि आपने बिल्कुल सही नहीं किया बाईया जब पात मेरी बेहन की जिंदगी की हो तो अच्छे बुरे की फिक्र नहीं करता मैं धुरू अधी को बचाने के लिए जो कुछ भी मुझे करना पड़ा मैंने किया और आपकी जिंदगी आपका क्या किरन का क्या कर दो प्रूलत निकालो, हमारे चंपा का ब्या हुआ है, अपैसी, हमारे पास धोलक है क्या? चंपा, रो के रही हो चंपा, यह तो कितनी अच्छी ख़बर है ना, हम तुमें राथो डवेली भेजने का रास्ता धून रहते हैं, लेके, रास्ता खुच चल के मारे पास आगया, हाँ, एका, वैसे उससे याद आया, बारात में कौन कोन आया था, तुला शेरवानी पहन के आया था क्या, बड्डू बड्डू परे थे, बताओ रहा, डूली का रंग क्या था, रंभा, अब तुम, खुले आप, सब के सामने और शेर थे, यह सेंदूर, उस इंदूर के उचे दर्वासों की चाबी है, बड्डूर कोई नहीं होता दी थी, अब बडसों से संदूर सनाते आया है, उससे ज़्दार का बोल है, कोई नहीं चाहता, अब से विरा पूच्णा, हमसे मेरा पूच्णा हम आरे माम पर दी, बाबूने सिंदूर को नफरित का बोरा बना दिया अब हम उपरिवाद के किसी भी के इससा नहीं बनेंगे बहुत हो गया अब हमें उना दोड़ बिले नहीं जाना नहीं जाना हो आपे नहीं सिंदूर का बजाग बन गया अब हम सिंदूर को केल नहीं बनने देंगे आप लोगोने हमें पैट से जिंदा कर दिया उसके लिए बहुत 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 बनने बाद लेकिन अब हम उराथो और प्रिवार के केल का कोई बेसा नहीं बनना चाहते है अब ही सब जो कर रहते ना बस अपनी तारा के लिए कर रहे थे, क्योंकि आप लोग उसे सिंदा कर सकते थे, पर हम नहीं, अब अब सौन नहीं हो सकता, आवे पाफ कर दीजे, यैसे पचाओगी तारा को, कोई रास्ता है तुम्हारे पास, अब यही रास्ता है चंपा, तुम नातों अवेली जाओ, और अब लिक्रम की पत्नी नहीं है, अबू की पत्नी नहीं है, अबू की पत्नी नहीं है, अबू की पत्नी नहीं है, पत्नी नहीं हो, तो मिटा दो यह सिंदूर, सुहागन नहीं हो, तो सुहाग की निशानी क्यो रखी है, पोश्च दो, मिटा दो यह सिंदूर, क्या हुआ? रुको, हम ही पोच्छ देखे हैं लिकरम तु जानता तुने क्या किया है क्या क्या? आपका भरम उस लड़की का गुरूर तोड़ा है जीजा जी आपको ऐसा लगता था ना? कि वो आपसे प्यार कड़ती है आप जिसे प्यार समझते थे जीजा जी वो सौदा था और सौदे में दिल नहीं जीतते है दॉलत जीतती है और आज दॉलत जीती है आपको उस लड़की को हासिल करना था ना जीजा जी लेकिन आप उसे कैसे हासिल करेंगे क्योंकि अब तो वो किसी और की बीवी है और एक मांग में दो नाम की सिंदूर नहीं रहा करते है और उस लड़की की मांग में मेरे नाम का सिंदूर है तुझे क्या लगता चंपा सिफ दॉलत से प्यार करती है अब कॉस तो तो पिर तेरे साथ यहां क्यों नहीं आई इस हुएली की बहू बनने के बाद यहां की दॉलत और आज़ने क्यों नहीं आई तेरे साथ क्योंकि तूने इस लड़की को परक्षने में गल्ती कर दी तूने अपने जिर्द में आकर उस लड़की की जिंदगी बरबाद कर दी विकरम सिंग राठोड रोका है रही है चमपा जब इस सिंदूर का कोई मतलब ही नाई है तो मिटा दे दो क्यो पुश्ड पूस्टतव है चमपा नई है चमपा चयतले कर दी दी नएग पुश्ड बरबाद में है जी जी सिंदूर चाहे किसी भी बहाने से आए एक बार मांगने आ जाता है न तो औरत बंद जाती है जिसे तू बंद गई है चम्पा तेरा संबार तुझे उसकी नहीं होने देगा और उसका सिंदूर तुझे किसी और की नहीं होने देगा वही हुआ जो हमेशा से होता है ता ठोड परिवार ठोड परिवार जीता है यह बस अपना हत्यार बदल लेता है और इस बार उनका हत्यार बना तेरा सिंदूर वो जानते थे कि तेरे लिए सिंदूर की कीमत क्या है इसलिए उन्होंने तुझे सिंदूर रेखा में बांदी कि परिवार ऐसा ही है चमपा हमें कालमिक्ष से बांदिया तुझे सिंदूर से बांदिया और तेरी बहन तारा को तो मारी डाला विकिन उसे वापस लाने का एक तरीका है और उसके लिए तुझे राठोर हवेली जाना पड़िगा सिंदूर को हत्यार बना कर इस्तमाल तो उनोंने कर लिया अब तेरी बारी है चमता तुझे मां के मंदिल गई थी ना तुन्हें उनसे रास्ता मांगा था ना ले दिखा दिया और उनने तुझे रास्ता लेकिन अब इस पर तुझे चलना होगा अब तुझे चलना होगा आज तक दुनिया ने सिंदूर का समर्पन देखा है अब सिंदूर की शक्ती देखेगी कजरा लगाए मधू क्यारी सीमह के मधू सचे सबर के यू मादुरी एक हमा तुझे भया कर रहे है नए अम्मा हम दूसरा ब्या क्यो करेंगे करेंगे फर इतना सथ सबर कर किसके लिए जूम रिय है अब क्या है न मा आपको तो पते यह आब हमको सजिने सबरने का सौट है नहीं ठेकिन मुझे लड़की आरा इना वो क्या नां उसका किरन हाहा, किरन वो कहीं यह ना कह दे कि हाय चाची कित्यी सिंपल लग रही हो यहाँ जी इतना बड़ा अनर्थ होते बचा है वहां शीवानी ने इतना बड़ा कदम उठा लिया है और तुझे स्रिंगार सुझ रहा है चाह जाकर मुदो करा रुके जाचे दादी घर में कुछ भी बदलने की जरुवत नहीं दी को एक उदास घर की नहीं बलकि हसते खेलते परिवार की जरुवत लेकिन भाई अगर शिवानी दी ने फिर से ऐसा कुछ किया तो नहीं आज के बाद दुबारा ऐसा कुछ भी नहीं होगा आज के बाद दे हमेशा कुछ रहेंगे आदी विक्रम बिलकुल ठीक कह रहा है अगर घर मुस्कुर आएगा तभी तो शिवानी मुस्कुरा पाएगी ठीक है किरन आ रही है हम सब उसके आने के तैयार्या करते हैं अमाजी हमको मुटनी धिल्लाना तुम जाकर खाना बनाओ ने ने खाना तो बना देंगी लेकिन जाओ अर्वात परमा से बैस करती हो जो करना है करो नाना है मुह दोना है जो करना है करो जाएंगे नाएंगे क्यों हमने मेक अप कर लिया कुस्ता मत हुआ करो बीप लो हो जाएगा कूल हम तब तक जाकर आते के तैयारी शुरू करते हैं और मैं भी जाके फूलों से घर से जाते हूं हम मैं भी रंगोली बना लेती हूं कर दो कर दो झाल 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 कहानी अभी खातम नहीं हुई है उर्वशी कहानी का अखरी मोड अभी भी भी भाकी है जो एक दिन मैं लिखोंगी मैं वापर साओंगी और अपने साथ दिंख्राओं को भी साथ लेकर जाओंगी तब तुम में से कोई नहीं उसे बचा पाएगा नहीं बचा पाएगा आज इस घर में रक्षणी आ रही है अब तुम मेरे पेटे का कुछ नहीं बिगाड़ पाओगी पाएगा विक्रम भया, यह प्षूल्चा पाष्कर देना नहीं? यह? आण यह वाले यह. भया, यह आपके हाथ में सिंदूर कैसे लगा? देवर जी, खिरन के आने से पहले ही संदूर लगाने की प्राक्टिस चुरू कर दी क्या? चल जल्दी कर तूँ आपको पता भी आपने क्या किया? आपको पता है? Do you even realize, कि आपसे कितनी बड़ी गलती हुई है? तुरू, मैं किरन से कुछ नहीं चुपा हूँ है किरन, भी चंपा की बात कर रहा हूँ, चंपा की आप भी ना, माना अक्षे जीजु गलत है लेकिन अक्षे जीजु कि बात गलत नहीं है भाहिया आपने उसे जबर्दस्ती शादी कर ली तुरू, क्या उसने आपसे कुछ भी मांगा? नहीं क्या वो आपके साथ चलके घर पे आई? नहीं हो सकता है ना भाहिया कि इस बाहन आप गलत हो हो सकता है कि आपने उसको समझने में कुछ भूल कर दी हो अक्ता के रन भावी आगए मेरे पेटे की रक्षे ही आगई क्या क्या जस्या या्यो सुगंधिंपुष्री वर्दनं ओरवार कमी वा बंदन रावने क्यों मुखृ्री आम्रता मैं इसे प्रक्तिविड़द सुगंधिंपुष्री वर्दनं मेर हम दिन कवा परमिशुन एंदर घुसफे कि अंदर कुछ में अपंच कर से, हमारी जिन्ती फच्ना आने की फेरे यह मारी मांग में से दूर बढ़ने की इमत हुए अब कर इतना सब कुछ करे दिये । इक रसं तो हम भी करिंहे लिग अनग prioris लें तुर कर भाफ बश्त.